देखिए यहाँ यदि ये सोडियम का रॉड है तो सोडियम का केटायन बीच में फंसा हुआ है और जितना खाली जगह वहां पर कौन दौड़ रहा है, इलेक्ट्रॉन। लेकिन एक चीज सोचिए, इलेक्ट्रॉन जो ये रिलीज किया है वो इलेक्ट्रॉन कहीं गया नहीं है, वो इसी रॉड में उपस्थित है, इसीलिए यह इस पर कोई जो नेट चार्ज होता है वो जीरो होता है। कैसे? यदि ये एक प्लस है तो एक इलेक्ट्रॉन निकला होगा तो उस पर क्या होगा, माइनस। तो इसमें जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही निगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसी में है, इलेक्ट्रॉन इससे बाहर नहीं गया है। अब आगे का बात सुनिए, यदि आप किसी हाई पोटेंशियल वायर को इससे टच कर देते हैं, हाई पोटेंशियल वायर का मतलब जो करंट को कैरी कर रहा है। अब बताइए कि जैसे ही आप यहाँ पर तार जोड़िएगा और हाई पोटेंशियल पर ये वायर इसमें टच हुआ, आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये सारा इलेक्ट्रॉन हरकत में आ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होता है वो कहाँ से कहाँ होता है, high potential to low potential. आगे यदि इसको देखिएगा, इधर इधर से इलेक्ट्रॉन का फ्लो आएगा, ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉन मूव करना शुरू कर देगा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होगा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट ही तो करंट है। ऐसी स्थिति में यदि इसके पास मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन रहता ही नहीं, तो बताइए ये कभी भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाता क्या? यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आया, टकरा के वापस चला जाता, क्योंकि आगे मीडियम उसको नहीं मिल रहा है, इलेक्ट्रॉन को जाने का कोई जगह नहीं मिल रहा है। तो ऐसी स्थिति में यदि यहाँ फ्री इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, यदि यहाँ फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होगा तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेगा। और जैसे मान लीजिए कि आप डायमंड में आप यहाँ पर हाई पोटेंशियल वायर किसी इलेक्ट्रिसिटी कैरिंग वायर को आप सटा देते हैं, तो इससे इसके अंदर कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि कार्बन का जितना इलेक्ट्रॉन है सब का सब बॉन्ड फॉर्मेशन में भाग ले लिया है, वहां पर किसी प्रकार का इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट नहीं होगा, और इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट नहीं होगा तो वो कभी भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर सकता है। जबकि इसी केस में डायमंड लीजिएगा तो डायमंड भी कार्बन से ही बन, सॉरी डायमंड ले रहे हैं, सो ग्रेफाइट, यदि आप ग्रेफाइट लीजिएगा तो ग्रेफाइट भी बनता है कार्बन से ही, इलेक्ट्रॉप्स है दोनों कार्बन का, और डायमंड भी बनता है कार्बन से ही, लेकिन डायमंड में चारों का चार इलेक्ट्रॉन बंधा हुआ रहता है, जबकि ग्रेफाइट में एक इलेक्ट्रॉन फ्री रहता है, जिस वजह से ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है जबकि डायमंड इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है। ये बात ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछता है, which of the following is insulator और कंडक्टर, इस तरह से ग्रेफाइट और डायमंड वाला ऑप्शन देते रहता है। वो बाद में हम क्वेश्चन करवाएंगे तो आप देखिएगा, लेकिन इन सब बातों को अभी ध्यान में रखिए। तो अब यहाँ पर हम मेटालिक बॉन्ड को समझ रहे हैं, फिर से वापस आते हैं। तो मेटालिक बॉन्ड क्या होता है? मेटल के आयन और फ्री इलेक्ट्रॉन के बीच का जो अट्रैक्शन फोर्स होता है उसी को क्या कहा जाता है, मेटालिक आयन। अब देखिए कहाँ कहाँ मेटालिक आयन काम कर रहा है। यदि हम इस पर काम करें तो मेटालिक बॉन्ड यहाँ है, मेटालिक बॉन्ड यहाँ है, मेटालिक बॉन्ड यहाँ है, मेटालिक बॉन्ड यहाँ है। बताइए एक एटम को चारों तरफ से ना इलेक्ट्रॉन बांध के रखता है, इसी वजह से ये काफी मजबूत होता है। तो समझ में आया कि मेटालिक बॉन्ड क्या होता है। अब जितने मेटल है, जैसे इसको आप आयरन मान लीजिए, आयरन कितना चार्ज देता है, टू पॉजिटिव।
या थ्री पॉजिटिव, जो टू पॉजिटिव में है या थ्री पॉजिटिव में है, जो टू पॉजिटिव में है दो इलेक्ट्रॉन निकाला होगा, जो थ्री पॉजिटिव में है थ्री इलेक्ट्रॉन निकाला होगा। इसी तरह से बीच में ढेर सारा इलेक्ट्रॉन होगा और उसके बीच में फंसा हुआ ये केटायन होगा। ये केटायन और फ्री इलेक्ट्रॉन के बीच इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा। यही electrostatic force of attraction between metallic cation and free electron जो कहलाता है वो क्या कहलाता है, मेटालिक बॉन्ड। तो यहाँ इसको आप डिफाइन किए हैं, यहाँ देखिए लिखा हुआ है metallic solid और solid in which constituent particles are in elemental form but they are attached with each other through the metallic bonding. और कोई भी मेटल इसका एग्जाम्पल है। अभी तक जो आप पढ़ रहे थे यह इस चैप्टर का खास करके सॉलिड के बारे में इसका एक इंट्रोडक्शन था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और अभी तक लिखने वाला बात ज़्यादा था, समझने वाला बात बहुत कम। अब जो टॉपिक स्टार्ट हो रहा है इस चैप्टर का हार्ड टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा, इसीलिए अब आप लिखिएगा कम और समझिएगा ज़्यादा। हेडिंग डालिए तो crystal lattice and unit cell, crystal lattice and unit cell. Heading में मात्र दो ही बात लिखा हुआ है, एक लिखा हुआ है क्रिस्टल lattice और दूसरा हुआ है, दूसरा लिखा हुआ है unit cell. लेकिन हम समझेंगे यहाँ पर अलग-अलग कई चीज़ों को। हम समझेंगे lattice पॉइंट को, हम समझेंगे lattice को, हम समझेंगे unit cell को, हम समझेंगे क्रिस्टल lattice को, सबको एक एक करके समझेंगे। पहले आप हेडिंग डालिए, crystal lattice and unit cell में जो हमारा सबसे पहला टॉपिक होगा वह है क्रिस्टल lattice. लिख दीजिए तो नीचे स्टार लगा कर। डिफाइन अभी नहीं करना है क्योंकि डेफिनेशन आपको समझ में नहीं आएगा, पहले समझ लीजिए फिर डिफाइन कीजिए। चेंज करें इसको। अब जो जो कहते हैं उसको थोड़ा इमेजिन कीजिएगा तो समझ में आएगा, नहीं तो नहीं। मान लो कि हम एक, मान लो कि हम एक आयरन का रॉड बनाना चाहते हैं, मतलब एक फिगर के रूप में। तो आयरन के रॉड में किस चीज़ का एटम होगा? आयरन का एटम होगा। अब उस आयरन के एटम को हम यहाँ पर ना दिखाएँगे कि वो कैसे होगा। एटम का साइज होता है काफ़ी छोटा, और यदि हम छोटा साइज दिखाएँ तो आपको समझ में नहीं आएगा, हम फिगर बना नहीं पाएँगे। इसीलिए अभी से जब भी हम एटम को बनाएँगे ना तो इस टाइप का शेप देंगे और थोड़ा बड़ा सा शेप देंगे, चूँकि वो स्फेरिकल शेप में होता है तो हम उसको इस तरह से दिखाएँगे। अब जैसे मान लीजिए कि हम एक लोहा के रॉड को बनाते हैं तो उसमें लोहा का ढेर सारा एटम होगा, तो हम क्या कर रहे हैं कि कुछ एटम को लिख रहे हैं यहाँ कुछ इस तरह से।
ये सारा का सारा किस चीज़ का एटम है? ये सब आयरन का एटम है, क्योंकि हम आयरन का रॉड बनाना चाह रहे हैं स्ट्रक्चर के रूप में। अब देखिए, आपको ऐसा नहीं लगता है कि अभी ये एक जाल टाइप का है, क्योंकि इससे तो आर पार दिख जाएगा। कैसे दिख जाएगा? देखिए यहाँ पर ये ये जो आपको व्हाइट दिख रहा है खाली जगह, हाँ या ना? एक्चुअल में अभी आप आयरन का ना मात्र एक लेयर बनाए हैं, जिसमें सिर्फ लंबाई है और चौड़ाई है, इसमें ऊंचाई नहीं है, क्योंकि एक ही लेयर है। अब आप क्या कीजिए, इसी के जैसा एक और लेयर आप बनाइए, आयरन के एटम का एग्जैक्ट ऐसा ही एक और लेयर बनाइए और ट्राई कीजिए कि इस लेयर पर उस लेयर को डाल दे, एकदम एग्जैक्ट जो इम्पोज कर जाए। तो ऐसी स्थिति में आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये कुछ ऐसा फिगर दिखेगा? हम थोड़ा कलर चेंज करके दिखाते हैं। इसी गेंद पर एक और गेंद डालिए तो कुछ इस तरह से, बोलिए हाँ या ना। इस तरह से दूसरा लेयर बनेगा। अब क्या कीजिए, तीसरा लेयर डाल दीजिए, फिर चौथा लेयर डाल दीजिए, पांचवा लेयर डाल दीजिए। और यदि इस तरह से बॉल पर बॉल पड़ता जाएगा तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये बोर्ड के सरफेस से बाहर निकलना शुरू कर देगा। और बोर्ड के सरफेस से निकलना शुरू कर दिया, मान लीजिए यहाँ तक लेयर लाए हम, तो इसका मतलब ये हुआ कि इतना बड़ा रॉड का निर्माण हमने किया, हाँ या ना? अब आप ऐसा सोच रहे होंगे कि दस गो लेयर यदि हम लाएंगे और यहाँ तक बन जाएगा, तो आप गलत सोच रहे हैं। यकीन मानिए इस तरह का अरबों खरबों लेयर जब आप डालिएगा ना, लेयर पर लेयर, लेयर पर लेयर, तब जाके एक छोटा सा लंबाई का रॉड निकलेगा, क्योंकि एटम का साइज काफी छोटा होता है। तो इस तरह से जब हम अरेंजमेंट करेंगे तो इस अरेंजमेंट में अब जो आगे की बातें हैं वो समझिए। अब हम क्या करते हैं, सारे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के सेंटर को सेंटर से मिला देते हैं। मतलब जो एडजेसेंट बॉल है उस सारे सेंटर को हम एक दूसरे से क्या करेंगे, मिलाएंगे। अब यदि हम ऐसा करें तो आप ऐसे समझिए, आप इस चार को देखिए, ये इस चार बॉल को देखिएगा तो आप लोग इस बॉल को, इस बॉल को, इस बॉल को और इस बॉल को बताइए, ये नीचे वाले लेयर का चार बॉल है, इसके सेंटर्स को हम आपस में मिला दें तो बताइए यहां पर एक स्क्वायर का निर्माण होगा, हाँ या ना? तो ये एक लेयर की ना बात हुई, इसके ठीक ऊपर पर जो एक लेयर होगा उसका, इस चार बॉल के ठीक ऊपर पर जो चार बॉल होगा ऊपर वाले लेयर का, सोचिए हम जो बोल रहे हैं सोचने के लिए उसको आप, ये ऐसा होना चाहिए कि दिमाग में लगना चाहिए कि हाँ लेयर बन रहा है हमारे दिमाग में, तब समझ में आएगा, नहीं तो बाद में गड़बड़ाइएगा आप। बताइए कि ये एक लेयर है, हमने चार बॉल को आपस में शामिल करके एक स्क्वायर बनाया। अब हम कह रहे हैं कि एक और लेयर है और इस चारों बॉल के ऊपर ठीक ऊपर जो बॉल होगा उसके सेंटर को भी हम आपस में मिलाएंगे।
उस चारों बॉल के सेंटर को मिलाएँगे तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि फिर एक स्क्वायर का निर्माण हो जाएगा। एक स्क्वायर नीचे बन गया, एक स्क्वायर ऊपर बन गया। अब देखिए स्क्वायर बना तो इसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई है, किसी भी सॉलिड में लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई सब होगी। तो किसी भी सॉलिड को जब आप बनाएँगे तो आप तीनों चीज़ का ध्यान रखेंगे, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। तो ऐसी स्थिति में अब आप क्या कीजिए कि ऊपर पर जो स्क्वायर बना है वो और नीचे में जो ये स्क्वायर आपको दिख रहा है वो, इसको आप क्या कीजिए, इस बॉल के सेंटर को इसके ठीक ऊपर वाले बॉल के सेंटर से मिला दीजिए। बताइए कुछ इस तरह का सेंटर बनेगा, इस तरह से ये ऐसे जुड़ेगा, ये यहाँ पर ऐसे जुड़ेगा, यहाँ पर ऐसे जुड़ेगा, यहाँ पर ऐसे जुड़ेगा, और आप फील करेंगे कि वहाँ पर एक क्यूब का निर्माण हो रहा है। क्या आपको ये बनता हुआ नजर आ रहा है क्यूब? यदि आप उस चीज़ को अभी भी नहीं समझ पाए हैं तो इन चीज़ों से और बेहतर समझा जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि नीचे में हम सौ बॉल का एक लेयर बनाए, जिसका चार बॉल हम मात्र दिखाए हैं यहाँ, और सौ बॉल खरीदते रहेंगे, उसको जोड़ते रहेंगे तो कितना अभिन्न खर्च हो जाएगा, और समझोगे तुम उतने बात। तो ये नीचे वाला लेयर है, ये ऊपर वाला लेयर है, इसके ऊपर भी लेयर होगा, फिर लेयर होगा, लेयर बाय लेयर ढेर सारा लेयर होगा। तो हमने क्या किया कि नीचे वाले लेयर में इसके सारे सेंटर को मिलाते हैं तो लंबाई चौड़ाई निकल के आता है, स्क्वायर बनता है। लेकिन एक और सेंटर को मिला दें तो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई सब आने लगता है, जो स्मॉलेस्ट यूनिट है उसमें लंबाई आने लगा, चौड़ाई आने लगा, ऊंचाई आने लगा। और जरा सोचिए कि सारे बॉल के सेंटर को सेंटर से मिला दें हम, मान लीजिए कि एक पतला तार लेके सारे सेंटर के सेंटर को मिला दें, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये क्यूब बन जाएगा? अच्छा ये बताइए कि ये एक क्यूब ही सिर्फ बनेगा किसी सॉलिड में, या इस तरह से हम यदि इमेजिन करें तो करोड़ों अरबों क्यूब बनेगा, ढेर सारा क्यूब बनेगा। हमने सिर्फ दिखाया चार को, इसलिए हमको एक क्यूब दिख रहा है। बताइए इसके बगल में फिर चार बॉल यहाँ, दो बॉल इधर दे दीजिए, दो बॉल इधर दे दीजिए, बताइए सब आपस में मिलेगा, फिर एक क्यूब बनेगा, फिर एक क्यूब बनेगा। इस तरह से क्यूब लगातार बनता चला जाएगा और वह दिखने में कैसा लगेगा वह भी जानना जरूरी है। अब देखिए वो दिखने में कैसा लगेगा। बचपन में आप ये सब काम खूब करते होंगे, जैसे सर पढ़ा रहे हैं और आप इसको बना रहे हैं, और ख़ास करके तब जब पाँचवा छठा में नया नया बनाना सीखता होगा ना इसको, उस समय ये सब चीज़ दिमाग में ज़्यादा खुराफात रहता है। अब देखिए यहाँ पर एक क्यूब हमने बनाया, ज़्यादा दिक्कत हो गया क्या? कुछ आया क्या है? सुनिए अब देखो, थोड़ा ध्यान से सुनिए, मजाक मैं नहीं कर रहा हूँ, बहुत टफ टॉपिक है ये। ये सब बात नहीं समझोगे ना अभी बाद में कुछ करके रह जाओगे, हम समझा नहीं पाएँगे। हम क्या कर रहे हैं कि ये बॉल थोड़ा बड़ा बड़ा दिख रहा है, इतना बड़ा बड़ा आइटम तो होता नहीं है। ऐसे भी आप सोचिए कि हम सिर्फ सेंटर को दिखा रहे हैं, ठीक है, इतना बड़ा बॉल को नहीं दिखाएंगे। तो यहाँ से सेंटर से सेंटर को दिखाएंगे तो बीच में बताइए लाइनिंग दिखेगा कि नहीं। अभी वो लाइन इस बॉल से ढका हुआ है क्योंकि बॉल तो पूरा ना फैला हुआ है, तो हम सिर्फ सेंटर को दिखा रहे हैं। एक सेंटर दिखा दिए, दूसरा सेंटर, तीसरा सेंटर, चौथा सेंटर, इस तरह से। वास्तव में ये बॉल इतना बड़ा बड़ा नहीं होगा, वास्तव में ये बॉल इतना बड़ा बड़ा होगा, कुछ इस तरह से, समझ रहे हैं आप। लेकिन हम इतना बड़ा बड़ा दिखाएंगे ना, फिगर ये इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि हम आपको कहना क्या चाह रहे हैं, इसीलिए हम उसको थोड़ा छोटा कर दिए। अब बताइए यहाँ पर इसके ठीक ऊपर वाले लेयर में भी चार बॉल होगा, यहाँ भी चार बॉल है। अभी बताइए कि यहाँ पर एक ही ना क्यूब का निर्माण हुआ। अब हम चाहें, हम अब चाह रहे हैं कि ढेर सारा क्यूब बने इसमें, तो ढेर सारा क्यूब बने क्या, बनेगा ही। अब कैसे बनेगा वो देखिए। मान लो कि हम यहाँ से इतना बढ़ा दिए, यहाँ से इतना बढ़ा दिए और यहाँ से इतना बढ़ा के इसको, और इससे इसको मिला दिए, इससे इसको मिला दिए, इसको मिला दिए और इस। अब बताइए यहाँ पर भी एक क्यूब बना कि नहीं, ये देखो, बोलिए हाँ या ना। इसी तरह से हम चाहें तो इस क्यूब के इधर भी ना सकते हैं, तो इधर भी आके देखते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा दिन काटने जैसा बात है, आप पेशेंस रखिएगा क्योंकि यहाँ दिन नहीं काटे तो आगे का दिन कटेगा नहीं आपसे। शुरुआत में ही इस फिगर को समझना थोड़ा टफ होता है, बाद में आप पकड़ लोगे। बाद में हम एनिमेशन से भी दिखाएंगे कुछ वीडियो के माध्यम से, आपको समझ में आ जाएगा। बताइए ऐसा होगा। अब आप ये बताइए कि इस क्यूब के इधर भी हम एक क्यूब लगा दिए, इधर भी एक क्यूब लगा दिए, क्या इसके ऊपर नहीं लगा सकते हैं? क्या इसके नीचे नहीं लगा सकते हैं? इसके सामने भी लगा सकते हैं, इसके पीछे भी लगा सकते हैं। एक सॉलिड में करोड़ों अरबों क्यूब रहता है तो हर तरफ क्यूब ही क्यूब होगा, लेकिन उसको यदि हम हर जगह दिखाने लगे तो हमारे लिए काफ़ी मुश्किल होगी। अब देखिए जैसे हम नीचे भी बना सकते हैं, लेकिन हम भी कलाकार आदमी हैं, नहीं रे, नहीं लगता है तुमको? बोला नहीं रे, तक नहीं ना। अब देखो हम नीचे भी बना दिए, हम इस यहाँ से ऊपर ये तो मिला हुआ ही है, इसके ऊपर भी बन जाएगा। फिर इसके सामने, अब जैसे ही हम इसके सामने बनाएंगे ये फिगर इतना गंदा दिखने लगेगा कि आपको समझ में नहीं आएगा कि हम कर क्या रहे हैं। पहले आप बताइए कि यहाँ तक की बातों को आप समझे कि हम कर क्या रहे थे। हम किसी सॉलिड के अंदर के स्ट्रक्चर के बारे में हम आपको बता रहे हैं कि वहां पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट क्या होता है और कैसे होता है।
अब सुनो, अब आप ये सोचिए कि हमने इस सारे बॉल को हटा दिया, मतलब दिमाग में ये लाइए कि कोई वहाँ पर कोई बॉल नहीं है, लेकिन ये लाइनिंग बना हुआ है। तो ये जो लाइनिंग बना हुआ है, ऐसा नहीं लग रहा है कि पूरा का पूरा जाल जैसा दिख रहा है, इसी को कहा जाता है lattice. क्या बोलते हैं इसको? lattice. lattice का मतलब ही होता है नेट, जाल, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा यदि बॉल हम हटा दिए तो क्या कहलाया? lattice. अब सुनिए, किस किस जगह पर बॉल है, तो हर एक क्यूब के कॉर्नर पर बॉल है। तो जिस जिस जगह पर बॉल है, जैसे ये वाला पॉइंट, जैसे ये वाला पॉइंट, जैसे ये वाला पॉइंट, इस सबको कहा जाता है lattice पॉइंट। क्या बोलते हैं इसको? Lattice point. ये जाल का यानी lattice का वह पॉइंट है जहाँ पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स प्रेजेंट है। तो यहाँ से आप दो चीज समझे, एक समझे lattice को और एक समझे lattice पॉइंट को। तो lattice क्या है? lattice एक स्केल, स्केल्टन है, एक ढांचा है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है। lattice पॉइंट क्या है? उस ढांचा का वह पॉइंट है जहाँ पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स रहता है। आई बात समझ में? और lattice पॉइंट का ये जो थ्री डायमेंशनल रेगुलर पैटर्न है, इसी को हम कहते हैं क्रिस्टल lattice. फिर से सुनिए हमने क्या कहा, अभी आप क्रिस्टल lattice को ही ना डिफाइन करने वाले हैं, तो सुनिए क्रिस्टल lattice क्या है। lattice पॉइंट का थ्री डायमेंशनल मतलब लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई सब होना चाहिए। lattice पॉइंट का थ्री डायमेंशनल रेगुलर अरेंजमेंट को ही क्या कहा जाता है? Crystal lattice. अब देखिए हमने रेगुलर अरेंजमेंट क्यों कहा? रेगुलर अरेंजमेंट हमने इसलिए कहा इस सारे बॉल को जहाँ मन हुआ वहाँ हम नहीं रख दिए हैं। बताइए उसको एक रेगुलर वे में ना एडजस्ट किया गया। हम यहाँ पर बॉल रख देंगे, यहाँ पर रख देंगे, यहाँ पर रख देंगे, तो क्या ये ऐसा होगा क्या? क्या कहीं भी आप उसमें बॉल एडजस्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो वो एक रेगुलर पैटर्न है। तो इस तरह से आप तीन चीज यहाँ पर सीखे, कौन कौन चीज? lattice सीखे, lattice पॉइंट सीखे और क्रिस्टल lattice सीखे। lattice क्या है? lattice एकमात्र ढांचा है, स्केल्टन है। और यकीन मानिए lattice कंप्लीटली एक इमेजिनेशन है, lattice वगैरह होता कुछ नहीं है। काहे नहीं होता? अब जरा बताइए तो इस बॉल को यदि हम सिर्फ सेंटर को दिखाएँ तो हमको जरूर क्यूब दिख जाएगा, लेकिन यदि हम इस सेंटर को ना दिखाएँ, पूरा बॉल को दिखाएँ, तो ये सब आपस में सटा हुआ है। इसके सेंटर और इसके सेंटर में जो लाइनिंग बनेगा क्या आपको दिखेगा? तो बताइए ये जो लाइनिंग हम खींचे हैं ये क्या है? यह एक इमेजिनेशन है। हम बस सोच रहे हैं कि यदि हम सेंटर से सेंटर को मिलाएँगे तो कुछ ऐसा बनेगा, और जो जितना कॉर्नर बन रहा है उस कॉर्नर पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है, तो वो जहां जहां कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है वो उसका पॉइंट कहलाएगा, यानी lattice का पॉइंट कहलाएगा। इसीलिए हम उसको क्या बोलते हैं?
lattice point. और इसी lattice पॉइंट का रेगुलर थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट ही क्या कहलाता है? क्रिस्टल lattice. और अब एक लास्ट कौन चीज बचा? Unit cell. अब unit cell क्या होता है वो सुनिए। Unit cell वह रिपीटिंग यूनिट होता है, वह स्मॉलेस्ट रिपीटिंग यूनिट होता है जिसमें लंबाई भी हो, चौड़ाई भी हो, ऊंचाई भी हो, और जो पूरे क्रिस्टल का निर्माण कर दे। अब जरा सोचिए कि आप यहाँ पर एक क्यूब रखें, एक क्यूब कहलाएगा unit cell, और जब ढेर सारा क्यूब को आपस में सटा दिए तो वही कहलाएगा क्रिस्टल lattice, या पूरा का पूरा क्रिस्टल वही ना कहलाएगा। तो समझ में आया कि unit cell क्या होता है? Unit cell सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है क्रिस्टल का, जिसमें लंबाई भी हो, चौड़ाई भी हो और ऊंचाई भी हो। हम किसी स्क्वायर को नहीं मान सकते हैं unit cell. क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि वह थ्री डायमेंशनल नहीं है, उसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई है। सॉलिड पर हम जब भी काम करेंगे तो उसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सब रहेगी। तो यहाँ से आप चार चीज समझे, unit cell, lattice, lattice point, crystal lattice और unit cell. तो आप सिर्फ इसको डिफाइन कर लीजिए आज, इससे आगे हम कल बात करेंगे और फिर उस पर और बहुत सारा बात समझेंगे। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, a regular three dimensional arrangement of lattice point in space is called crystal lattice और space lattice. Actually crystal lattice is also known as space lattice. तो स्पेस lattice कहें या क्रिस्टल lattice कहें, एक ही बात। बाकी चीज़ को हम कल लिखाएंगे, लेकिन आप कल एक फिगर बना लीजिएगा, वो फिगर हम आपको बता देते हैं यहाँ क्या बनाना। क्या क्यूब बना लेंगे आप खुद से? तो आपको कुछ ऐसा काम करना है। देखिए क्यूब बनाने का भी तरीका देख लीजिए, एक स्क्वायर बनाना है, फिर दूसरा स्क्वायर बनाना है के बीचों बीच, और इस सारे कॉर्नर को आपस में मिला देना है। पहले इधर देख लीजिए, देख लीजिएगा तो आराम से बन जाएगा, देख देख के बनाएगा तो बनेगा नहीं। अब क्या कीजिए, आठ पॉइंट दिखा दीजिए इस पे। अब बताइए आप क्रिस्टल lattice की बात कर रहे हैं तो उसमें तो केवल एक को नहीं बनेगा, इसमें तो बहुत सारा ना बनेगा, लेकिन तुम बहुत सारा बनाओगे तो गिजपिट हो जाएगा, ढंग से बनेगा नहीं। तो इसमें करना क्या होता है, इधर देखिए इसमें क्या करना होता है, इसमें ना आप सिर्फ डॉटेड लाइन दिखा दीजिए। डॉटेड लाइन दिखाने का ये मतलब हुआ कि इसमें और बनेगा, लेकिन हम बनाए नहीं है क्योंकि हमसे बनेगा नहीं। और आप यदि ये कहते हैं कि नहीं कैसे बनेगा, बनवे करेगा, हम इसे मार खाए हैं, हम बना देंगे, ठीक है, बना लीजिए, कला का प्रदर्शन कीजिए।
दो चार गो डॉट इस तरह से दिखा देना, हो गया बात खत्म। अब बताइए कि इस क्यूब के चारों तरफ डॉट बनाने का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ऐसा ऐसा क्यूब इसके दाएं बाएं ऊपर नीचे सामने और पीछे हर जगह बनेगा। अब बताइए कि यदि आप इस तरह से बना दिए तो ये हो गया क्रिस्टल lattice, और यदि सिर्फ एक क्यूब बना देते तो उसको क्या कहते? Unit cell. और ये जो, ये जो दिख रहा है इसको क्या बोलेंगे? इसको क्या बोलेंगे इस पॉइंट को? इसी को बोला जाता है lattice. आप ये दिखा देना। तो क्या इतना काम कर लेंगे घर पर? अभी करना चाहें तो अभी कर लीजिए या फिर घर से करके लाइएगा। कल छुट्टी नहीं है, कोई छुट्टी नहीं रहेगा। कल क्लास सुनो, इधर हल्ला मत करो। कल क्लास यूट्यूब पर लाइव रहेगा। जो लोग आना चाहते हैं आके पढ़ लीजिए, जो लोग नहीं आना चाहते हैं लाइव पढ़ लीजिए। माधव रेडी है? निकलिए आप लोग। अभी प्रोस्पेक्टस देगा आपको, सबको ले लीजिएगा गेट पर। लड़की लोग रुके हुए रहिए तो लड़का लोग पहले निकलने दीजिए, नहीं तो भीड़ लग जाएगा वो।